Hello everyone, welcome back to our channel Believe eLearning. आज हम लोग बात करेंगे हमारे 11th क्लास UP BOARD के LATEST SYLLABUS के ऊपर। सेशन 2023 में BUSINESS STUDIES subject में हमें कितने चैप्टर्स पढ़ने होंगे उसके ऊपर बात करेंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते शुरू करते हैं अपना आज का ये लेक्चर। सबसे पहले हम बात करते हैं पार्ट वन के ऊपर। तो पार्ट वन में आपके चार चैप्टर्स आने हैं। उन चार चैप्टर्स में जो नेम है, फर्स्ट चैप्टर का नेम है nature and purpose of business और सेकंड चैप्टर है नेचर ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन। इन दोनों ही चैप्टर्स का जो वेटेज रहेगा वो पूरा 18 मार्क्स रहेगा। इन दोनों चैप्टर से आप ये समझेंगे कि आपका जो, अ, बिज़नेस है उस बिज़नेस का क्या नेचर होता है, वो किस पर्पस से काम करता है, उसका ऑब्जेक्ट क्या है, ठीक है, उसकी इम्पोर्टेंस क्या है, इन सब के ऊपर आप जानेंगे। देन आपका जो सेकंड चैप्टर है वो आपको डिस्क्राइब करेगा कि एक बिज़नेस ऑर्गेनाइजेशन के कितने टाइप्स होते हैं, किसी बिज़नेस ऑर्गेनाइजेशन को फॉर्म करने के क्या-क्या, अ, तरीके हैं, क्या-क्या स्टेप्स होते हैं, सबसे पहले हमें क्या करना होता है, क्या नहीं करना होता है। तो इन दो चैप्टर्स के ज़रिए आप इतने तो एलिजिबल हो जाएंगे कि एक बिज़नेस को समझ पाएंगे, एक बिज़नेस ऑर्गेनाइजेशन को समझ पाएंगे, ठीक है। ये पूरा 18 मार्क्स कवर कर रहा है। थर्ड चैप्टर जो आपका आएगा वो होगा private, public and global enterprise. Third chapter आपको बताएगा कि प्राइवेट पब्लिक, अ, प्राइवेट एंटरप्राइज क्या होंगी, पब्लिक एंटरप्राइज क्या होती हैं और गो-, ग्लोबल एंटरप्राइजेस क्या होती हैं। इसमें इन सब के ऊपर आप जानेंगे। और ये चैप्टर अकेला 16 मार्क्स की कवरेज रखता है, ठीक है। तो नेक्स्ट आता है हमारा फोर्थ चैप्टर जो पार्ट वन में हमें पढ़ना है, वो है emerging business methods. Emerging business methods ये भी अकेला चैप्टर 16 मार्क्स की कवरेज रखता है, तो हमें ये भी क्या करना है, पढ़ना है, अच्छे से पढ़ना है। और इन चार चैप्टर से हमारे 50 मार्क्स की कवरेज बन रही है, वेटेज बन रही है। हमारा जो पार्ट टू है बिजनेस पार्ट जो है उसमें हम लोग देखेंगे हमारे कुछ चैप्टर्स आएंगे, चार, सॉरी चार नहीं आएंगे, हमारे पूरे पांच चैप्टर्स आएंगे। इसमें क्या आएगा, सबसे पहला जो चैप्टर होगा वो होगा कंपनी फॉर्मेशन। कंपनी फॉर्मेशन समझना होगा कि एक कंपनी को फॉर्म कैसे करा जाता है, क्या-क्या चीज़ें लगती हैं उसमें। देन आपका जो सिक्स चैप्टर है वो बताता है source of business finance, business finance के क्या-क्या सोर्सेज होते हैं। और इस ये दोनों ही चैप्टर 16 मार्क्स की कवरेज रख रहा है।
फिर बात करते हैं सेवेंथ चैप्टर। तो सेवेंथ चैप्टर आपका है स्मॉल बिजनेस और एट्थ एट्थ हो गया इंटरनल ट्रेड। और इन दोनों ही चैप्टर्स, ये दोनों ही चैप्टर्स आपके सिक्सटीन मार्क्स की कवरेज रख रहे हैं। फिर आपका आता है नेक्स्ट चैप्टर जो है इंटरनेशनल बिजनेस, इसे इंटरनेशनल ट्रेड भी बोल सकते हैं। तो वो हो गया आपका एटीन मार्क्स का कवर कर रहा है। यानी कि आपने ये चीज़ देखी, आपका जो इंटरनेशनल बिजनेस है ये चैप्टर आपका एटीन मार्क्स का कवरेज अकेले रख रहा है, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया आपके चैप्टर के बाकी चैप्टर्स में से। इसलिए और देखा जाए तो ये दोनों ही पार्ट, यानी कि फिफ्टी मार्क्स इससे हमें मिले, फिफ्टी मार्क्स पार्ट वन से मिले, दोनों से ही हमें कितने मार्क्स मिल रहे हैं, हंड्रेड मार्क्स कवर हो रहे हैं। ठीक है, तो ये थे आपके बिजनेस स्टडीज़ का syllabus eleventh class, class twelve, class eleventh UP board का। आई होप इतने में कोई भी दिक्कत नहीं आई होगी। अगर कोई भी डाउट है सो कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करिएगा। बाकी हमारी लाइव क्लासेस भी चल रही हैं, जहाँ पे आप हमारे नंबर पर कांटेक्ट करके या इंस्टाग्राम, फेसबुक, टेलीग्राम या व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करके अपने आप को रजिस्टर करा सकते हैं और हमारी लाइव क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट लेक्चर में। Till then keep learning with Believe eLearning. Stay safe, stay happy and be energetic. Thank you.